mukhtar ansari की मौत के बाद एक ऐसे साम्राज्य का अंत हुआ जिसकी शुरुआत ही क्राइम की दुनिया से हुई थी। लेकिन mukhtar ansari की मौत के बाद कई सवाल उठे कि आखिर mukhtar ansari की मौत कैसे हुई। उनका परिवार जो है लगातार इस बात को लेकर कहता रहा कि स्लो पॉइजन यानी कि धीमा जहर देने की वजह से mukhtar ansari की मौत हुई। लेकिन आज ही जब mukhtar ansari की पोस्टमार्टम रिपोर्ट सामने आई तो उसके बाद हर चीज क्लियर हो गई कि आखिर कैसे शॉक की वजह से यानी कि हार्ट अटैक आने की वजह से ही जो है mukhtar ansari की मौत हुई। जिसके बाद उन सभी बातों पर अब पूरी तरीके से पूर्ण विराम लग गया है, चाहे वो तमाम राजनीतिक दल हो, वो तमाम राजनेता हो या खुद उनका परिवार हो, जो इस बात को लेकर आरोप लगा रहा था कि mukhtar ansari को जो है जहर दिया गया। लेकिन हमने देखा कि आखिर mukhtar ansari की मौत के बाद किस तरीके से उनके जनाजे में जो है हजारों की भीड़ उमड़ी, वहां पर पुलिस को धक्का मुक्की करनी पड़ गई। पुलिस लगातार माइक से इस बात की अनाउंसमेंट कर रही थी कि लोग जो हैं शांति बनाए रखें, लेकिन बावजूद इसके वहां पर स्थिति जो है आउट ऑफ कंट्रोल होती हुई नजर आई। और इसीलिए वहां पर नारेबाजी जब की गई तो पुलिस ने साफ तौर पर कह दिया कि देखिए ड्रोन के जरिए जो है लोगों के वीडियोज रिकॉर्ड किए जा चुके हैं, तो अब कोई भी नहीं बचेगा। लेकिन इन सब के बीच में हर किसी की नजर जो है वो एक शख्स पर थी और वो थी Afsa Ansari, यानी कि mukhtar ansari की पत्नी। हर कोई सोच रहा था कि शायद Afsa Ansari जो है वो mukhtar ansari के जनाजे में जरूर पहुंचेंगी। पिछले एक साल से लापता है और जाहिर सी बात है कि पति की मौत के बाद उनके अंतिम सफर में जो है हर किसी को इस बात की उम्मीद थी कि शायद जो है इस बार Afsa Ansari नजर आएंगे। लेकिन आज हम आपको इस वीडियो के जरिए बताते हैं कि आखिर Afsa Ansari जो है वो कौन है, mukhtar ansari के परिवार में कौन-कौन है और कैसे जो है इस क्राइम वर्ल्ड की शुरुआत हुई थी। देखिए, सबसे पहले हम बताते हैं कि देखिए 2022 का वो वक्त, 2022 में अफशा के खिलाफ गैंगस्टर एक्ट लगा दिया गया था। 75,000 से भी ज्यादा रुपए का इनाम जो है वो Afsa Ansari के ऊपर है। इतना ही नहीं, पुलिस अक्सर जो है उनके ठिकानों पर छापेमारी करती है, लेकिन कई बार हमने देखा कि खाली हाथ जो है उन्हें घर लौटना पड़ता है। हर राज्य में लगभग आप मान लीजिए उत्तर प्रदेश से लेकर हरियाणा से लेकर यहाँ तक कि दिल्ली तक में छापेमारी की गई, लेकिन बावजूद इसके Afsa Ansari के बारे में अब तक कोई भी सुराग पुलिस के हाथ नहीं लगा है। इतना ही नहीं, देखिए मुख्तार की पत्नी पर कोर्ट में ना पेश होने और जमानत ना कराए जाने के बाद 25,000 का अतिरिक्त इनाम घोषित किया गया, जो पहले 50,000 था, अब कुल मिलाकर 75,000 का हो गया। लेकिन आपको बताते हैं कि मुख्तार के परिवार में कौन है। देखिए mukhtar ansari के खुद की बात करें तो वो 5 बार विधायक रह चुके हैं, उन पर 60 मुकदमे जो हैं वो दर्ज थे। लेकिन अब उनके परिवार की बात करते हैं, क्योंकि ये एक ऐसी विरासत है, आपराधिक विरासत, जो कहीं ना कहीं पीढ़ियों दर पीढ़ी जो है वो आगे बढ़ती चली गई। mukhtar ansari के बेटे यानी कि अब्बास अंसारी फिलहाल जेल में बंद है। वो अब्बास अंसारी जो हाईकोर्ट से लेकर सुप्रीम कोर्ट तक इस बात की गुहार लगाते रहे कि वो अपने पिता के अंतिम सफर में शामिल होना चाहते हैं, लेकिन कोर्ट ने उन्हें इजाजत नहीं दी। वो पैरोल पर चाहते थे कि बाहर आना, लेकिन कोर्ट ने उन्हें इजाजत नहीं दी। सिक्योरिटी रीजंस की वजह से साफ मना कर दिया गया। इतना ही नहीं, अब्बास अंसारी के ऊपर 7 केस दर्ज है।
मुख्तार के छोटे बेटे अगर हम उमर अंसारी की बात करें तो उन पर जालसाजी, अवैध कब्जे के आरोप है और वो भी अब भी फरार चल रहा है। मुख्तार की बहू यानी कि निखत अंसारी की बात करें तो उन पर पति को जेल से भगाने, उसको सुख सुविधाएं उपलब्ध कराने का आरोप है और इस हालांकि उसके बाद वो है लगभग छह महीने वो जेल में रही, फिलहाल वो जमानत पर बाहर है। मुख्तार के बड़े भाई की बात करें अफजाल अंसारी के खिलाफ आधा दर्जन केस दर्ज है। हालांकि इस बार उन्हें समाजवादी पार्टी की तरफ से टिकट दिया गया और ये कहा भी जा रहा है कि उनका मुकाबला माफिया डॉन ब्रिजेश सिंह से हो सकता है। अफजाल को गाजीपुर से टिकट दिया गया है और देखिए गाजीपुर में ही हमने देखा कि किस तरीके से mukhtar ansari को सुपुर्द खाक किया गया, उन्हें वहीं पर दफनाया गया, क्योंकि इस यही वो गाजीपुर जगह है जहां से इस अंसारी परिवार की जो है आपराधिक दुनिया की शुरुआत हुई थी। अब ऐसे में हर कोई इस बात को ढूंढ रहा है कि आखिर Afsa Ansari के बारे में क्या कोई भी सबूत हाथ लग पाएगा या नहीं लग पाएगा।